संसद के चुनाव में BJP को मिलेगी बड़ी हार। उत्तर से लेकर दक्षिण तक हर जगह मुश्किल में BJP. अपनी ही रणनीति में बुरी तरह फंस गया BJP हाईकमान। इंडिया गठबंधन ने बनाई बढ़त, BJP को बड़ा नुकसान। लोकसभा चुनाव का ऐलान तीन सप्ताह में ही हो जाएगा। चुनाव आयोग आम चुनाव की तैयारियों को अंतिम रूप देने में जुटा हुआ है। पूरा चुनाव छह से आठ चरणों में हो सकता है। लोकसभा चुनाव के साथ ही चार राज्यों में विधानसभा चुनाव भी होंगे हैं। इसी के लिए चुनाव आयोग के साथ ही राजनीतिक दलों ने भी तैयारियां तेज कर दी है। लेकिन लोकसभा चुनाव से पहले देश में 15 राज्यों की छप्पन सीटों पर राज्यसभा चुनाव का ऐलान चुनाव आयोग ने किया था। इनमें से पांच राज्यों की 15 सीटों पर BJP ने पेच फंसा दिया, क्योंकि अधिकांश राज्यों में तो चुनाव निर्विरोध हो गए, लेकिन यूपी, हिमाचल, महाराष्ट्र और कर्नाटक में BJP ने अपने अतिरिक्त उम्मीदवार उतारकर विपक्ष को चौंकाने की रणनीति अपनाई। लेकिन BJP की यह रणनीति अब उस पर ही भारी पड़ती हुई नजर आ रही है। महाराष्ट्र में तो BJP के अतिरिक्त उम्मीदवार का नामांकन ही खारिज हो गया, जबकि BJP को बचे हुए तीनों ही राज्यों में बड़ी हार दिखाई दे रही है। पार्टी को सबसे बड़ी हार की चिंता तो यूपी में दिखाई दे रही है। यूपी में अगर BJP को हार मिलती है तो ये मोदी और योगी दोनों के लिए बड़ा झटका माना जाएगा। और जो संकेत मिल रहे हैं उसमें साफ है कि BJP राज्यसभा चुनाव में बड़ी हार की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो आखिर कैसे अपने ही बुने जाल में फंस गई है BJP और विपक्ष की किस रणनीति ने उड़ा दिए हैं BJP के होश, इसी पर आज हम अपनी स्पेशल रिपोर्ट में करेंगे चर्चा। नमस्कार, मैं हूं आंचल। तो शुरू करते हैं BJP को मिलने वाली बड़ी हार की चर्चा। चुनाव में BJP की रणनीति दिख रही है कमजोर, विपक्ष की मजबूत घेराबंदी से परेशानी में एनडीए। यूपी में एनडीए के अंदर ही दिख रही बगावत, BJP उम्मीदवार की हार दिखाई देने लगी है तय। BJP ने उत्तर प्रदेश की 10 सीटों में 8 पर अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं। 2018 में BJP को इन 10 में से 9 सीटों पर जीत मिली थी और इस बार 3 सीटों पर BJP की हार तय मानी जा रही थी, लेकिन पार्टी ने 7 की जगह 8 उम्मीदवार उतार दिए। BJP नेता ये दावा कर रहे थे कि सपा के कई विधायक पार्टी के 8वें उम्मीदवार संजय सेठ के पक्ष में वोट डालेंगे, लेकिन वोटिंग से पहले ही एनडीए में भगदड़ की स्थिति दिखाई दे रही है। सुभासपा के 6 में से 3 ही विधायक एनडीए उम्मीदवार को वोट देने के लिए तैयार हैं, बाकी के 3 उम्मीदवार सपा के पक्ष में दिखाई दे रहे हैं। मऊ से विधायक अब्बास अंसारी, जौनपुर की जाफराबाद से विधायक जगदीश नारायण राय और बस्ती की महादेवा से विधायक दुधराम अखिलेश यादव के संपर्क में बताए जा रहे हैं। दरअसल ये तीनों विधायक सपा के ही नेता थे, लेकिन अखिलेश यादव ने जब सुभासपा को गठबंधन में 17 सीटें दी थी तो आधा दर्जन से ज्यादा सीटों पर सपा के नेताओं को सुभासपा के सिंबल पर चुनाव लड़वाया गया था और अब ये विधायक सुभासपा के साथ BJP उम्मीदवार की हार भी तय करते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल यूपी में राज्यसभा की एक सीट जीतने के लिए सैंतीस वोट की जरूरत है। एनडीए गठबंधन के पास दो सौ नवासी वोट हैं तो इंडिया गठबंधन के पास 111।
सपा ने तीन उम्मीदवार उतारे हैं, उसे तीसरी सीट जीतने के लिए सिर्फ एक वोट की जरूरत है। तो दूसरी तरफ BJP को आठ सीट जीतने के लिए दो सौ छियानवे वोट की जरूरत है, यानी सात वोट कम है। और उसमें भी सुभासपा के तीन वोटों के अलावा आरएलडी के भी तीन वोट मिलते नहीं दिख रहे हैं। यानी ये तय माना जा रहा है कि सपा के साथ खेला करने की कोशिश करने वाली BJP के साथ अखिलेश यादव ही खेला करने की तैयारी में हैं। कर्नाटक और हिमाचल प्रदेश में भी BJP के साथ होगा खेला। हिमाचल प्रदेश में BJP उम्मीदवार की सीधी हार दिखाई दे रही है तय। कर्नाटक में BJP और जेडीयू विधायक में बड़ी टूट से पार्टी में दिख रहा डर। सिद्धारमैया पहले ही ऑपरेशन हस्त के दे चुके हैं संकेत। कर्नाटक में राज्यसभा की चार सीटों के लिए वोटिंग होनी है और जो संख्या बल है उसमें कांग्रेस के तीन उम्मीदवारों की जीत तय मानी जा रही है, क्योंकि एक सीट पर जीत के लिए 45 वोट चाहिए। इस तरह से कांग्रेस के तीन उम्मीदवार हैं और उन्हें वोट चाहिए 135। कांग्रेस के पास 135 विधायक हैं, साथ ही तीन निर्दलीय और एक अन्य पार्टी के विधायक का भी उसे समर्थन प्राप्त है। दूसरी तरफ BJP के छियासठ और जेडीयू के 19 विधायकों को जोड़ दिया जाए तो ये संख्या पचासी होती है, यानी जरूरी संख्या से भी पांच कम। इसमें भी करीब एक दर्जन विधायक कांग्रेस में शामिल होने की तैयारी कर रहे हैं। अब साफ है कि BJP का दूसरा उम्मीदवार हारेगा, ये तय हो गया है। ऐसे में कर्नाटक को लेकर BJP की रणनीति पर सवाल उठाए जा रहे हैं कि आखिर पार्टी ने क्यों यहां दूसरा उम्मीदवार दिया। इससे BJP के अंदर विधायकों की टूट का संकट और पैदा हो गया है। BJP के लिए अतिरिक्त पांच वोट जुटाना तो पहले से ही मुश्किल दिखाई दे रहा था, उससे ज्यादा मुश्किल अब अपने विधायकों को रोकना दिखाई दे रहा है। और कुछ ऐसा ही हाल हिमाचल प्रदेश में भी दिखाई दे रहा है। हिमाचल विधानसभा में सीटों की संख्या अड़सठ है। ऐसे में राज्यसभा उम्मीदवार को जीतने के लिए 35 वोटों की जरूरत है। कांग्रेस ने यहां से अभिषेक मनु सिंघवी को उम्मीदवार बनाया है। उनकी जीत तय है क्योंकि कांग्रेस के पास 40 सीटें हैं, जबकि BJP के पास सिर्फ 25, जबकि कांग्रेस को तीन अन्य विधायकों का भी साथ मिला हुआ है। साफ है कि सिंघवी की जीत आसान नजर आ रही है। महाराष्ट्र में भी ऑपरेशन लोटस की निकल गई हवा। छह सीटों पर उम्मीदवार उतारने का एनडीए को होगा नुकसान। कांग्रेस के हक में राज्यसभा सीट जाना तय। अशोक चौहान भी नहीं कर पा रहे BJP की मदद। राज्यसभा चुनाव से पहले महाराष्ट्र में BJP ने कांग्रेस में सेंधमारी की कोशिश की, अशोक चौहान को अपने पाले में किया और उन्हें राज्यसभा का उम्मीदवार भी बना दिया। राज्य में छह सीटों के लिए राज्यसभा चुनाव हो रहा है और एनडीए ने पहले पांच सीटों पर उम्मीदवार उतार दिए हैं और बाद में छठवीं सीट पर भी एक निर्दलीय उम्मीदवार उतारकर कांग्रेस को चौंकाने का काम किया। कांग्रेस ने चंद्रकांत हिंडोरे को उम्मीदवार बनाया। राज्य में एक सीट जीतने के लिए इकतालीस विधायकों के समर्थन की जरूरत है। फिलहाल विधानसभा में एनडीए को 206 विधायकों का समर्थन है, तो इंडिया गठबंधन के साथ 78 विधायक हैं, जिसमें से कांग्रेस के 43 विधायक हैं। यानी कांग्रेस अपने दम पर ही एक सीट आसानी से जीत सकती है। गठबंधन की मदद से उसके पास सैंतीस वोट ज्यादा है। फिर भी BJP ने एक उम्मीदवार बतौर निर्दलीय उतार दिया है। ऐसे में महाराष्ट्र में भी BJP समर्थक की हार तय मानी जा रही है। वैसे BJP के अतिरिक्त उम्मीदवार का नामांकन बाद में खारिज हो गया, जिस कारण से महाराष्ट्र में चुनाव से पहले ही BJP समर्थक उम्मीदवार लड़ाई से बाहर हो गया।
इसके बाद BJP की इस रणनीति पर अब पार्टी के अंदर ही सवाल उठाए जा रहे हैं। दरअसल पहले दावा किया जा रहा था कि अशोक चौहान की मदद से BJP महाविकास अघाड़ी गठबंधन में सेंध लगा देगी। BJP के लिए सबसे बड़ी चिंता की बात यह है कि राज्यसभा चुनाव में जहां भी उसने अपना अतिरिक्त उम्मीदवार उतारा है, वहां वो हारता हुआ नजर आ रहा है। यहां तक कि जिस राज्य में सत्ता BJP की है, वहां भी पार्टी के उम्मीदवार की हार तय दिखाई दे रही है। अब साफ है कि BJP के लिए चार राज्यों में उतारे गए उम्मीदवार उसकी बड़ी हार का कारण बनते हुए नजर आ रहे हैं। अगर BJP और उसके समर्थक तीन उम्मीदवार हारते हैं तो फिर लोकसभा चुनाव से पहले इसे BJP की बड़ी हार माना जाएगा और राज्यसभा में BJP जिस समीकरण को बदलने का दावा कर रही थी वो उस पर ही भारी पड़ जाएगा। इस बीच छप्पन में से इकतालीस सीटों पर निर्विरोध चुनाव हो गया है, जिसमें राजस्थान से सोनिया गांधी का नाम भी शामिल है। वैसे सोनिया गांधी को राज्यसभा जाने से रोकने की कोशिश BJP की तरफ से की गई थी। BJP ने कांग्रेस विधायकों में सेंधमारी की कोशिश की थी, लेकिन उसे इसमें कामयाबी नहीं मिल पाई और सोनिया गांधी निर्विरोध चुन ली गई। इस बार के राज्यसभा चुनाव में कांग्रेस और सपा दोनों ही दलों को फायदा दिखाई दे रहा है, जबकि नुकसान सीधे-सीधे BJP को दिखाई दे रहा है। वैसे ये भी दावा किया जा रहा है कि लोकसभा चुनाव से पहले राज्यसभा चुनाव में BJP उम्मीदवारों को मिलने वाली हार का असर लोकसभा चुनाव में भी होगा। तो देखते रहिए DB Live, मैं आंचल।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें DB Live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें DB Live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।